जय राजपूताना, जय राजपूताना, जय भवानी, जय भवानी। महाराणा प्रताप की, पृथ्वीराज चौहान की, झाला मान की जय गुजरात। <laughs> कहते हैं ना भाई लोगों, चुप हो जाओ तो मैं बोलूंगा ही। एक शब्द है, किसी की लाइन याद आ गई मुझे, और इससे भारत भूमि का बड़ा राजनीतिज्ञ चंद्रशेखर, उन्होंने एक बार पार्लियामेंट में बोला था कि जिन हाथों में शक्ति भरी है, जिन हाथों में शक्ति भरी है राज तिलक करने की, जिन हाथों में शक्ति भरी है राज तिलक करने की, उन्हीं हाथों में ताकत है सर उतार लेने की। हमारी उपस्थिति कितनी है बताऊं क्या? एक बार ये लाइटें बंद करना भाई, और जिनके हाथ में मोबाइल है एक बार टॉर्च चालू कर लो, सब सब टॉर्च चालू करो, और ये जो खंबे पे लाइट है वो बंद करना भाई एक बार। जय राजपूताना, जय राजपूताना,
બંધ કરી દેજો.
जय राजपूताना,
હલો હલો ભાઈ, લાઇટ વાળા વિનંતી કે એક સેકન્ડ લાઇટ બંધ કરી દે,
जय भवानी, जय भवानी,
લાઇટ બંધ કરી દેવા વિનંતી, એક સેકન્ડ.
जय भवानी। राजपूत एकता, राजपूत एकता, हमारी एकता, हमारी एकता। जय भवानी, जय भवानी, जय राजपूताना, जय राजपूताना।
લાઇટ ચાલુ કરવા વિનંતી. આજુબાજુમાં સૂત્રોચ્ચાર ન થાય તો કાર્યક્રમ આગળ ચાલુ રાખીશું, નહીં તો બંધ કરીશું.
रूपाला, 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 हाय हाय नहीं, बाय बाय। रूपाला, रूपाला, रूपाला। अब हाय हाय की जरूरत नहीं है उसको, अब तो बाय बाय की जरूरत है। और धन्यवाद है उसको, धन्यवाद है उसको, जो काम पिछले सत्तर पचहत्तर अस्सी सालों में राजपूत समाज की बड़ी बड़ी संस्थाएं नहीं कर पाई, उस पागल ने एक शब्द में कर दिया।
और उसका धन्यवाद है, पांच साल उसको कोई काम करने की जरूरत नहीं है, घर बैठ मजा कर, घर पे बैठ के मजा कर। तूने जो काम किया है हमारे लिए, जो जबरदस्त एकता की जो ये लहर आई है, मैं सही बता रहा हूं, अठारह साल हो गए करनी सेना में, दिन रात सुबह शाम, और हर दिन समाज की लड़ाई लड़ते हैं हम लोग। पर जो उसको मालूम नहीं कि राजपूत को क्या पसंद नहीं, हमारी बहन बेटियों की इज्जत पे टिप्पणी करी, एक मिनट में ये लाखों की संख्या में हर घर से बिना बुलाए राजपूत आए। ऐसा ही एक परिदृश्य दो हज़ार पंद्रह सोलह में आपने देखा होगा, एक भंसाली नाम का प्राणी था, था एक लंगूर था ना एक, बहुत मना किया मेरी बहन बेटी पे बात मत कर यार, बहुत मना किया बहन बेटी पे बात मत कर। और फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ बताओ एक बार, थप्पड़ पड़ा गया।
લાઇટ વાળાને વિનંતી, લાઇટ ચાલુ કરે. લાઇટ.
हम तो केवल ये बोलना चाह रहे हैं, जब जब बहन बेटी की इज्जत पे आप बात आएगी, हमारी माता बहन बेटी के सम्मान की बात आएगी, जिस कोख से जन्म लिया है उस कोख को लजाएंगे नहीं, बकायदा उसका उत्तर देंगे। हमारी बहन बेटी हमारी मां के दूध का कर्ज चुकाने का समय है, एक साथ पूरे देश को, है कि नहीं, है कि नहीं? मेरी बहनों द्वारा मैं एक केवल एक दो शब्दों का विनती करना चाह रहा हूं। एक आपको एक शपथ लेनी है, शपथ नहीं, एक यहां से आवाज लगानी है मेरे पूरे देश के भाइयों के लिए, अपने बेटों के लिए, कि मेरे भाइयों, बात गुजरात की बहन बेटी की नहीं है, बात पूरे देश के उस क्षत्राणी की है जिन्होंने सेनानी के तौर पर अपने सर काट के दे दिए। हम वो क्षत्राणी, आप वो क्षत्राणी हैं जिन्होंने जोहर कर लिया। चुंडावत मांगे सेनानी, सिर काट दे दियो हाडा रानी। आप वो क्षत्राणी हैं। आप केवल एक, एक आपकी तरफ से एक निवेदन करिए, और मैं आपके द्वारा जो बोला गया है, मैं आपके शब्द में जो बोलूंगा ये आपको उच्चारण करना है। केवल हाथ आगे करके बोलिए, ऊपर करके, कि मेरे देश के भाइयों, मेरे देश के क्षत्रिय बंधुओं, जाग जाओ और जहां हो वहां जवाब दो। हर राज्य से मेरे लिए आवाज आनी चाहिए। आपकी क्षत्राणियों के लिए, आपकी बहन बेटियों के लिए आवाज उठनी चाहिए।
हम आपसे यही विनती करते हैं, यही आस रख, आस रखते हैं। विनती आपसे नहीं करवाएंगे, आपको उम्मीद होनी चाहिए हमसे। विनती तो वो करे जिन्होंने कुछ नहीं दिया इस देश को। आप लोग तो हम सब कुछ देने वाले हैं। मुझे बोला गया बार बार, मैं कोई, मैं कोई हेट स्पीच नहीं देता भाई कहीं, मैं कोई ऐसी स्पीच नहीं देता जिससे कोई उपद्रव फैले। मेरा समाज का युवा उस पर मुकदमे नहीं लग जाए। हमेशा काली साहब बोलते थे कि अच्छा नहीं कर सकते तो बुरा मत करना किसी का। ये बुरा करने में नहीं आया हूं किसी का, मैं मेरे आप को झोंक दूंगा। मेरे, मैं खुद को, मैं जो प्रशासन मेरे पिछले सात आठ दिन से पीछे पड़ा है, उनको अगर लगता है कि महिपाल सिंह की आहुति देने से ये जो ज्वाला है ये बुझ जाएगी, तो मैं अभी समर्पित करने को तैयार हूं। कहां लेके जाना, चलो मैं चलता हूं। मेरे ननियाल का, मेरे मामा के गांव का नाम क्या आपको मालूम है क्या? आपको मालूम है ये क्या?
દક્ષિણ ગુજરાત.
आपको मालूम है मेरे मामा के गांव का नाम, मेरी माँ के गांव का नाम क्या है? मेरा ननियाल कौन सा? नांदेरा बोलते हैं, क्या बोलते हैं आपके यहाँ पे? नांदेरा, रतनपुरा, मोसड़, मोसड़, ननियाल। हमारे ननियाल बोलते हैं, नांदेरा बोलते हैं। मामा का गांव, मेरी माँ का गांव कौन सा है? रतनपुरा। इस गांव का नाम क्या है? वो रतनपुर, रतनपुरा एक ही बात है, है तो रतनपुर। आपका क्या लगता हूं? यहां का क्या लगता हूं? मुझे पुलिस ढूंढ रही थी रोड पे, मैं मेरे ननियाल में आया हूं भाई, मैं तो गली गली जानता हूं, तुम कहां पकड़ोगे मेरे को। हर गाड़ी में मेरे भाई पुलिस वाले हर गाड़ी में अपने आप को डाल डाल के देख रहे थे, कहाँ महिपाल सिंह। महिपाल सिंह कोई बकरी का बच्चा है कि जो अंदर छुपा हुआ है? महिपाल सिंह तो इतना बड़ा दिखेगा, 108 किलो वजन है, छह फुट हाइट है, कोई कोने में थोड़ी धसा हुआ मिलूंगा तो आगे दिखूंगा। और अगर रात बिरात दर्शन हो गए तो डर भी जाओगे, ये सही बता रहा हूं। मेरा कोई अच्छा खासा कोई चॉकलेटी मुंह नहीं है, मेरा तो kshatriya लुक है, लंबी लंबी दाढ़ी है, भगवती कृपा से आवाज में इतनी दम है कि अगर माइक नहीं हो तो बिना माइक के पूरी सभा को संबोधित करना मेरे खून में।
मुझे प्रशासन से कोई बेर नहीं है मेरे भाई, क्यों लाड़ पड़े रहो भाई, सात आठ दिन आऊं यहाँ लाड़ पड़ मिला जाने कोई उग्रवादी आएगी वह गांव में और भी लेर उजावे नहीं कि कट गयो कट गयो, अरे कट कहीं अठे है, कटे कौन जाऊं मैं। मैं पुलिस प्रशासन से बोलना चाह रहा हूं, ज्यादातर उसमें क्षत्रिय बंधु हैं, आप रात की नींद खराब मत करो, मैं तो यहां से सीधा गांव जाऊंगा। और ये भाई लोग जो यहाँ है वही काफी है तुम्हारे लिए, इनको रोक के दिखा देना, मान जाऊंगा कौन रोक रहा है इनको। देखो देखो कौन आए, देखो देखो कौन आए। मैं अकेलो ही शेर थोड़ी हूं, मैं शेर हूं तो थे ही शेर ही हो, आप भी शेर ही हो। अगर मैं शेर हूं आपका भाई, तो शेरों का भाई शेर ही होते हैं, बकरी थोड़ी होती है। आप सब लोगों से विनती है। और टाइम वालों भी मामले है क्या? <laughs> नहीं नहीं, खूब सारे लोग और हैं, सुनिए मेरी बात को, खूब सारे लोग और हैं, खूब सारे लोगों के मन में है, और लाखों की भीड़ हर जगह होती नहीं है, मैं सही बता रहा हूँ। मन तो और राज्य हम लाज जाइए, अठे वली को नहीं कांटा वली को नहीं वली, पर मन है एक, मुझे आपसे एक उम्मीद है, ये केवल शुरुआत होनी चाहिए, ये लाखों की भीड़ नहीं, लाखों के आज पांच लाख है तो 10 लाख की हम अहमदाबाद में औकात रखे, इतनी कसम खा के जाए, खाएंगे कि नहीं खाएंगे? एक शपथ लेना चाहते हैं, लेंगे कि नहीं लेंगे? शपथ में मन से बोलना चाह रहा हूं, किसी पे कोई प्रेशर नहीं है, कोई दबाव नहीं है। हाथ आगे करके, हाथ ऊपर करके, हम सब, हम सब मां भगवती की कसम खाकर जब तक पुरुषोत्तम रूपाला का टिकट नहीं करता, हम किसी भी भाजपा के प्रोग्राम में नहीं जाएंगे, उनके कोई प्रोग्राम में सहयोग नहीं करेंगे, किसी भी प्रत्याशी के साथ नहीं घूमेंगे। अगर फिर भी टिकट नहीं कटा तो आने वाले चुनाव में भाजपा का बहिष्कार करेंगे। मंजूर है कि नहीं है? मंजूर है कि नहीं है? मन से बोला है कि नहीं? भगवती की कसम, ऐसा नहीं हो कि Mahipal Singh ने जबरदस्ती हाथ ऊपर करा दिया, ऐसा तो नहीं है, पक्का नहीं है। क्योंकि कई सारा हाल भी अपना लोग, कई सारे अपने, कई सारे अपने बीच के लोग हैं जो अभी भी भाजपा की पूंछ पकड़ के घूम रहे। पिछली बार भी बताया था मैंने, उनका मुंह का सिनेरियो चेंज हो गया है, उनका, उनका सब कुछ सिनेरियो चेंज हो गया है, पर पूंछ नहीं छोड़ी जा रही। मैं उन्हें राजपूतों से बोलना चाह रहा हूं, अरे भैया तुमसे बढ़िया तो वो खुजली खुज वो जो केजरीवाल है ना, वो बढ़िया है जो साला लड़ तो रहा है। इतना जिसको कमजोर घोषित कर रहा है वो भी लड़ रहा है कि नहीं लड़ रहा है? लड़ रहा है। हम ताकत, हम कमजोर हैं क्या? कमजोर है क्या कहीं से? आप सब लोगों से विनती है, अब मैं फिर प्रशासन को बोल रहा हूं, अगर हमारे किसी भी व्यक्ति को छेड़ा गया, प्रताप सिंह कालवी को डिटेन किया बताए, उसको छोड़ देना भाई, उसकी वो यही तो आ रहा था समाज के व्यक्ति में, प्रोग्राम में। और मैं आपसे भी बोलना चाह रहा हूं, अगर आप किसी को भी ये मैसेज आए कि महिपाल सिंह को पकड़े और जहां तुम्हारी गाड़ी हो वहीं सेलअप बंद करके खड़े हो जाना, जिस रोड पे खड़े हो, और गुजरात को जाम कर देना। ये बार बार जो मुंह फाड़ के दांत गिन रहे हैं ना, तुम्हारी ताकत देख रहे हैं ना, तो मैं प्रशासन को बोल रहा हूं, अब की बार महिपाल सिंह पे हाथ डालना, जहां तुम्हारी, जब तक तुम्हारी गाड़ी पहुंचे गांव, गांव तक और ऐसा कोई मैसेज आ जाए, वहीं गाड़ी बंद करना, लगाना सड़क पर और जाम कर देना गुजरात को कि मेरे आदमी, हमारे आदमी को कोई आदमी। और यही मैसेज मैं मेरे राजस्थान के लोगों को, मेरे यहाँ भाई जीवन सिंह शेरपुर एमपी से आए हुए, उनको बोलना चाह रहा हूं, वो तो तैयार हैं। राजस्थान का भी एक एक व्यक्ति तैयार होना चाहिए कि आपके सामाजिक व्यक्तित्व पे अगर कोई गलत तरीके से टीका टिप्पणी करे, आपको अगर कोई डिटेन करने की कोशिश करे, रोकने की कोशिश करे, तो उसको करारा जवाब दो। जिंदा हो तो जिंदा नजर आओ, नहीं तो मर जाओ, सीधा सा है। ज्यादा नहीं कहूंगा, खूब सारे लोग हैं, राज शेखावत जी यहाँ विराजमान है। अभी मुझे ने बोला, किसी ने उनकी टोपी उछाल दी गई, पगड़ी उछाल दी गई। मेरे भाई, उनकी पगड़ी, मेरी पगड़ी, आपकी पगड़ी अलग नहीं है। समाज की पगड़ी थी, ठीक नहीं थी? अरे ठीक नहीं थी समाज की पगड़ी, तो उनको उचित सम्मान मिलना चाहिए। अगर दो मिनट का भाषण उनका भी करा सको, मैं विनती कर सकता हूं, मैं नहीं बोलूंगा ज्यादा। आप सब लोगों का बहुत धन्यवाद।
खूब खूब आभार महिपाल सिंह, आपका खूब खूब आभार।
तैयार रहो रण के लिए।
और अब
एक, एक छोटा सा निवेदन और विनती करूंगा, बीच में काट रहा हूं।
मैं एक, एक, एक बार और बोलना चाहूंगा कि हमारे साथ सुखदेव सिंह गोगामेड़ी की धर्मपत्नी भी आने वाली थी, तो उसको भी डिटेन किया है, तो उसका हमें खेद है। तो ये करणी सेना का अभी हम अभिवादन करते हैं।
शीला शेखावत जी, शीला शेखावत जी और प्रताप जी कालवी को डिटेन किया गया, उनको जल्दी से जल्दी छोड़ दें। हमने, हमने अगर उधर का मुंह कर लिया ना, अगर इस भीड़ ने अहमदाबाद की तरफ मुंह कर लिया तो फिर भागते फिरोगे, हम नहीं चाहते। और मैं आपके इस मंच के माध्यम से, आज इस मंच के माध्यम से स्वर्गीय सुखदेव सिंह गोगामेड़ी को भी श्रद्धांजलि अर्पित करना चाहता हूं, जो समाज के लिए मर गया, जो समाज के लिए शहीद हो गया, गोली खाली। बहुत धन्यवाद सबको, जय माता जी, सबको जय माता जी।